Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी गणेश चतुर्थी की पूजा विधि। तो सबसे पहले तो पाटे पर लाल रंग का कपड़ा बिछाइए, उसके बाद गंगा जल या साफ जल की सहायता से पूजा स्थान का शुद्धिकरण करिए। इस प्रकार से पूजा स्थान का शुद्धिकरण करके आपको अक्षत लेने हैं। अक्षत जो है, तांदुल जो है, चावल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। तो तांदुल को जो है नीचे रखकर उसके बाद गणपति जी की मूर्ति को स्थापित करेंगे। गणपति जी की मूर्ति आपको जो है बीच में रखनी है अपने पाटे के या फिर चौकी के, जहाँ जहाँ पर भी आपने स्थापना करी हो। उसके बाद करनी है कलश स्थापना। तो कलश स्थापना के लिए आपको कलश लेना है। कलश आप मिट्टी का ले सकते हैं, पीतल का ले सकते हैं या तांबे का भी ले सकते हैं। इसके बाद कलश के कंठ में मोली बांधेंगे। तो इस प्रकार से तीन बार घुमाते हुए मोली बांधेंगे। मोली नहीं तो हो तो आप कच्चे सूत का यूज़ भी कर सकते हैं। अब बनाएंगे हमारे कलश के ऊपर स्वस्तिक। तो स्वस्तिक कुमकुम की सहायता से आपको स्वस्तिक बनाना है। गणपति जी की पूजा में ज़्यादातर लाल रंगों की चीज़ों का यूज़ होता है। लाल रंग का कुमकुम, लाल रंग का कपड़ा ही आसन पर बिछाएंगे। तो गणपति जी को जो है लाल रंग की चीज़ें आप अर्पित कर सकते हैं। तो मैंने कलश पर स्वस्तिक बनाया है। उसके बाद ग्यारह बिंदु जो है रोली की लगाएंगे कलश के कंठ पर, इस प्रकार से कुमकुम लगाकर। उसके बाद सबसे पहले आपको कलश में डालना है गंगा जल और फिर साफ जल से अपना कलश जो है भर लेना है। कलश कंठ तक भरने के बाद कलश के अंदर अक्षत, हल्दी कुमकुम, एक रुपये का सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ, दुर्वा और एक फूल डालेंगे। ये सब डालने के बाद अब हमें हमारे पंच पल्लव लगाने हैं। आप आम के पत्ते, पान के पत्ते या फिर अशोक के पत्ते ले सकते हैं। इस प्रकार से पांचों पत्तों पर जो है चंदन लगा लेंगे और उसके बाद कुमकुम लगाएंगे। तो इस प्रकार से पांचों पत्ते में पर मैंने चंदन कुमकुम लगा लिया है। ध्यान रखें ये जो कलश है ये दस दिनों तक नहीं हिलाना है। दस दिनों तक कलश अपनी जगह पर ही रहना चाहिए और गणपति जी की मूर्ति भी जगह पर ही रहनी चाहिए, हमें हिलानी नहीं होती है। आप दस दिन की जगह अगर एक दिन, ढाई दिन, डेढ़ दिन, जितने भी दिन के गणपति जी विराजित कर रहे हैं, कलश और गणपति जी को हिलाना नहीं है, सिर्फ विसर्जन से पहले हिलाना है। तो आप कलश के ऊपर नारियल रखेंगे। नारियल पर मैंने मोली बांध ली है। नारियल पानी वाला लेना है और नारियल को जो है मुख नारियल का ऊपर की तरफ रखें या फिर अपनी तरफ रखें। तो यहाँ पर गणपति जी के राइट साइड पर जो है नारियल विराजित कर देंगे। जिस हाथ से गणपति जी आशीर्वाद दे रहे होते हैं, गणपति जी के उस साइड पर हम जो है कलश स्थापना करेंगे, राइट हैंड साइड पर कलश स्थापना करेंगे। फिर गणपति जी के दोनों तरफ दो सुपारी रखेंगे, रिद्धि सिद्धि जी का रूप मानकर। तो यहाँ पर मैंने सुपारी पर जो है कलावा यानी मोली बांध ली है और उसके बाद जो है रिद्धि सिद्धि माता को विराजित करेंगे इस प्रकार से गणपति जी के दोनों तरफ।
और सामने छोटे गणपति जी रखेंगे। तो बड़े गणपति जी का तो विसर्जन हो जाता है और छोटे गणपति जी आपको वो रखने हैं जो आपके घर के गणपति जी हों, यानी एक तो बड़े गणपति जी रखेंगे जो विसर्जन होगा जिनका, और एक छोटे गणपति जी जो आपके घर में ही रहेंगे। तो इस प्रकार से अब हम पूजा शुरू करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको जल से तीन बार छींटा देकर गणपति जी का स्नान कराना है, कलश देवता का स्नान कराना है और रिद्धि सिद्धि माता का स्नान कराना है। इस प्रकार से तीन बार स्नान कराने के बाद अब तिलक करेंगे। तो कुमकुम से गणपति जी का तिलक करेंगे। गणपति जी को लाल सिंदूर चढ़ता है, लाल कुमकुम चढ़ता है, तो इस प्रकार से गणपति जी का तिलक कर देंगे। रिद्धि माता का, सिद्धि माता का, छोटे गणपति जी का, गणपति जी के मूषक का, सभी का तिलक करेंगे और कलश देवता पर भी हल्दी कुमकुम अर्पित करेंगे। तो इस प्रकार से जो हमारा नारियल है, कलश है, कलश पर भी हल्दी कुमकुम लगाएंगे और जो है अक्षत अर्पित करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कलश पर हल्दी और कुमकुम अर्पित किया है और अक्षत अर्पित करेंगे। आप गणपति जी को जो है माला पहनाकर सजा भी सकते हैं, फूल माला पहना सकते हैं, दुर्वा की माला पहना सकते हैं। मैंने यहाँ गणपति जी को वस्त्रों के रूप में मोली अर्पित करी है। आप वस्त्र माल अर्पित कर सकते हैं, गणपति जी को एक मीटर कपड़ा अर्पित कर सकते हैं, सटका चढ़ा सकते हैं, जो आप चढ़ाना चाहें। इसके बाद जो है जो छोटे गणपति जी हैं उन्हें भी वस्त्र रूपी मोली अर्पित करेंगे। कलश पर ऑलरेडी हमने नारियल पर मोली बांध ही दी है, आप मोली की जगह लाल रंग का कपड़ा भी बांध सकते हैं। रिद्धि सिद्धि माता को भी मोली चढ़ाएंगे और उसके बाद गणपति जी को इत्र लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं जनेऊ भी अर्पित कर रही हूँ। तो गणपति जी को जनेऊ पहनाया जाता है। जनेऊ अगर आपके घर पे नहीं हो तो आप क्या कर सकते हैं, कच्चा सूत जो आता है उसे सात बार हाथ पर लपेट कर वो भी गणपति जी को चढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार से गणपति जी को जो है जनेऊ अर्पित कर देंगे। जो छोटे गणपति जी हैं उन्हें भी जनेऊ अर्पित करेंगे। अगर आपके पास छोटे गणपति जी नहीं हो तो उनकी जगह पर भी आप जो है सुपारी का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि सुपारी भी गणपति जी का ही प्रतीक मानी जाती है। फिर चढ़ाएंगे गणपति जी को दुर्वा। दुर्वा गणपति जी को ज़रूर से अर्पित करनी चाहिए। दुर्वा को दूब भी बोला जाता है और वो गणपति जी को अति प्रिय है, तो गणपति जी को ध्यान से दूब ज़रूर से चढ़ाएं। उसके बाद फूल अर्पित करेंगे। गुड़हल का फूल यानी जासवंत का फूल होता है वो गणपति जी को अति प्रिय है, तो गुड़हल का यानी जासवंत का लाल रंग का फूल गणपति जी को ज़रूर से चढ़ाएं। अगर नहीं हो तो आप कोई भी दूसरे फूल भगवान को अर्पित कर सकते हैं। भगवान भाव के भूखे होते हैं, अगर इनमें से कोई सामग्री ना हो तो उसके बिना भी आप पूजा कर सकते हैं। कोशिश करें सारी सामग्री आप ला पाएँ, पर अगर किसी भी कारण से कुछ नहीं मिल पाता है तो कोई बात नहीं, उसके बिना भी पूजा करी जा सकती है। अब जो है दीपक प्रज्वलित करेंगे। आप अखंड ज्योत भी प्रज्वलित कर सकते हैं दस दिन तक।
मैं यहाँ छोटा सा दिया प्रज्वलित कर रही हूँ। तो आपको रोज़ आरती के लिए दीपक प्रज्वलित करना है। सुबह शाम गणपति जी की आरती के लिए दीपक का भी पूजन करेंगे, कुमकुम, अक्षत, फूल सब कुछ अर्पित करके और फिर गणपति जी की आरती करेंगे। फिर लगाएंगे गणपति जी को भोग। गणपति जी को तो मिठाइयाँ अति प्रिय हैं, तो आप गणपति जी को कोई सी भी मिठाई का भोग लगा सकते हैं। खासकर गणपति जी की पूजा में मोदक का विशेष महत्व होता है, तो या तो आप गणपति जी को मोदक अर्पित करें, आप लड्डू भी चढ़ा सकते हैं अगर मोदक ना हो तो गणपति जी को मिठाई अर्पित करें, भोग अर्पित करें। मैंने यहाँ पर गणपति जी को मोदक का और लड्डू का प्रसाद चढ़ाया है। अगर मोदक बन जाए तो आप घर पर मोदक बनाएं या फिर आप लड्डू या कोई अन्य मिठाई का भी भोग लगा सकते हैं। फिर जल अर्पित करेंगे और गणपति जी की आरती करेंगे, कपूर आरती करेंगे और इस प्रकार से गणेश चतुर्थी का पूजन पूर्ण हो जाएगा। गणेश चतुर्थी से रिलेटेड बाकी बहुत सारे वीडियोस मेरे चैनल पर हैं, आप जाकर देख सकते हैं। और आगे आने वाले अन्य त्योहारों के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thank you very much for watching. Please like, share, subscribe. Thank you. Ganpati Bappa Morya.